हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra ki Rasoi में। तो आज की रेसिपी क्या है आप लोग देखिएगा और अगर पसंद आती है तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा एंड शेयर करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं आज की वीडियो।
देखिए गाइस, आज हम फिर लेकर आए भिंडी की सब्जी, यानी भिंडी दो प्याज़ा बनाने जा रहे हैं आज रेसिपी में। देखिए सिंपल सी रेसिपी है, इसमें बहुत ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, जो कि आप लोगों को बनानी है। और आप देख सकते हैं कलर टेक्सचर बिना टमाटर के। देखिए आपने यूट्यूब पर देखा होगा उसमें सब में टमाटर वगैरह यूज़ किया होगा, हम कुछ भी ऐसा यूज़ नहीं करने वाले, मगर लास्ट में जो मसाला डालेंगे ना वो सब्जी का बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट बनाएगा, बहुत टेस्टी यम्मी बनेगी। तो देख सकते हैं गाइस, हमने भिंडी ले लिया। तो एक चीज़ का ध्यान रखें, भिंडी हमारी नरम और सॉफ्ट होनी चाहिए, जो कि देखिए हमने धुल कर रख दिया था, ड्राई हो चुकी थी भिंडी हमारी बिल्कुल, और ऊपर का और नीचे का पार्ट कट कर दिया है। और ये देख सकते हैं अब इस तरह से हम भिंडी को कट कर लेंगे, ये देख सकते हैं। लेकिन देखते रहें, वरना अगर ख़राब भिंडी कट गई ना तो आप वेजिटेरियन होंगे, नॉन वेजिटेरियन बन जाएंगे। तो ध्यान से काटना है भिंडी को, इस तरह से करते हुए आप काट लीजिए। और बहुत सिंपल सी सरल सी है। एक बात और बता दूं, भिंडी की रेसिपीज हमने कई डाली हुई हैं अपने चैनल पर अपलोड करी हुई हैं, आप लोग जाकर देख सकते हैं। बहुत टेस्टी बनती है भिंडियाँ, क्योंकि इस समय गर्मियाँ गर्मियों का सीजन है, भिंडी बहुत अच्छे से आ रही है और सॉफ्ट भिंडी आ रही है, तो आप बनाकर तैयार करिए। तो ये देखिए भिंडी हमारी कट चुकी है बातों बातों में ही। और अब हम ले लेंगे प्याज। तो प्याज को हमने देखिए, प्याज भिंडी दो प्याजा में मतलब दो प्याज नहीं पड़ेंगे, आप ले लीजिए सिंपल सा अपना दो तीन जैसा भी प्याज खाइए। इस तरह से देखिए चॉप कर देंगे हम, एक प्याज के चार टुकड़े करेंगे और ऊपर से जो बड़े बड़े पेटल्स निकलते हैं उनको हम निकाल लेंगे। चारों में से, चारों पीस में मतलब सारी पीसों में से ऊपर ऊपर के दो दो पेटल्स, तीन तीन पेटल्स सबके निकाल लेंगे। ये देखिए ऊपर का पार्ट जो सिर होता है जिससे प्याज जुड़ा होता है उसको कट कर देंगे, तो इस तरह से आसानी से प्याज के पेटल्स निकल आएंगे। ये देख सकते हैं गाइस। और देखिए प्याज के पेटल्स निकल आए, जो बारीक बारीक प्याज बचा था, जो जिसके पेटल छोटे छोटे थे, उनको हमने कट कर लिया है। हमने ऑयल डाल दिया है, ये हमने मस्टर्ड ऑयल लिया है। मस्टर्ड ऑयल गर्म होता है ना तो आंखों में एक झाग सी लगती है, उसको कम करने के लिए हमने ऑयल में नमक डाल दिया है दो चुटकी। इसे गर्म करेंगे, अब इससे क्या होगा, ऑयल का पीलापन भी खत्म हो जाएगा, कम हो जाएगा, मतलब खत्म नहीं होगा, कम हो जाएगा, और आपकी आंखों में इसकी झार भी नहीं लगेगी। तो बस गर्म हो गई भिंडी, तो उसमें सॉरी <laughs> गर्म हो गया है ऑयल, तो उसमें हम भिंडी डाल देंगे और उसको फ्राई कर लेंगे। देखिए फ्राई करने के दो तीन रीज़न है। देखिए फ्राई करने से क्या होगा, इनकी लेस जो होती है वो भी खत्म हो जाएगी। दूसरी बात है, फ्राई करने से हमारी जो भिंडी हम पकाते हैं, जब जिस टाइम पर हम बनाते हैं, वो बहुत ज़्यादा एकदम से मैसी सी हो जाती है, तो वो भी नहीं होंगी अगर आप फ्राई करके बनाते हैं तो। ठीक है, ये बहुत बड़ा फैक्ट है, बहुत बड़ी रीज़न है इसका। तो ये देख सकते हैं फ्राई हो चुका है, दो मिनट लगा, फ्राई हो गया फटाक से, और उसको निकाल लिया है। सेम तेल अभी बचा था हमारी कढ़ाई में, तो उसी में हम डाल देंगे। देखिए अजवाइन, अजवाइन का फ्लेवर हमारी भिंडी में बहुत अच्छा आता है, ठीक है। और आप डाल देंगे इसमें ज़ीरा हाफ स्पून और हींग डाल देंगे। देखिए ये चीज़ बेसिक से मसाले हैं। प्याज डाल देंगे। अब प्याज को हल्का सा रोस्ट कर लिया है, मतलब फ्राई कर लिया, अब उसमें पेटल्स भी डाल देंगे। चिंता मत करिए, ये पेटल्स कहीं नहीं जाने वाले, बिल्कुल इसी में रहेंगे। अगर आप चाहें तो आप अलग से भी पेटल्स को फ्राई कर सकते हैं, मगर हमने एक ही में रखा है।
इस तरह से देखिए, क्यों देखिए प्याज जो हमने बारीक चॉप किया था ना, जो बचा हुआ था, तो वो खुद ही आप अपने आप जल्दी भुन जाएगा, पेटल्स इतनी जल्दी भुनेंगे नहीं। अब इसमें हम हल्दी पाउडर डाल देंगे, भुन चुका है। धनिया पाउडर डाल देंगे, ये देख सकते हैं हाफ स्पून हल्दी पाउडर, हाफ स्पून धनिया पाउडर, अमचूर पाउडर, पानी डाल देंगे थोड़ा सा, जिससे हमारे मसाले जले नहीं। और मसाले हम ऐड करेंगे अभी, लेकिन हम इसमें डाल देंगे पानी जिससे कि ये जलेगा नहीं। चिली फ्लेक्स, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि इसमें टमाटर का हम नहीं यूज़ कर रहे हैं, तो टमाटर यूज़ करने से क्या होता है, कलर और टेस्ट बढ़ता है। तो कलर हम ले आएंगे लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से। देखिए कलर आ चुका है। अब जो टमाटर का टेस्ट है वो हम आगे बताएंगे कि कौन सा मसाला हम ऐड करेंगे जिसकी वजह से टमाटर का टेस्ट भी आ जाएगा, ठीक है। तो इसको हम पका लेंगे, इतना हमें पकाना है जिससे कि इसकी इसमें जो ऑयल होता है वो दिखने लगे, बस हमें इतना पकाना है। पेटल्स की बिल्कुल चिंता मत करिएगा, ये पेटल्स आपके कहीं नहीं जाने वाले, अच्छे से बने रहेंगे, सॉफ्ट हो जाएंगे। देखिए हमारा अच्छे से भुन चुका है, ऑयल भी दिखने लगा था, पानी सारा सूख चुका था। अब हमने भिंडियाँ ऐड करी हैं। भिंडियाँ में क्या एक स्पून के करीब पानी हम और ऐड करेंगे। और देखिए पानी हम ऐड कर रहे हैं मगर हमारी भिंडियों में बिल्कुल लेस नहीं बन रही है, बिना लेस के हमारी भिंडियाँ बनकर तैयार होंगी, देख सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, नमक ऐड करेंगे इसमें टेस्ट के अनुसार। नमक ध्यान रखें कि हमने ऑयल में भी थोड़ा सा ऐड किया था। तो बस अब कुछ नहीं करना है, सिंपल सा उसको हमें फ्राई करना है और ढक कर सिर्फ सिर्फ दो से तीन मिनट लगेगा, भिंडी आपकी बनकर तैयार हो जाएगी। और ये भिंडी की सब्जी पूड़ी, चपाती, पराठा किसी के साथ खाइए, दाल के साथ खाइए, सच में ये भिंडी खास तौर से दाल और पराठा पूड़ी के साथ खाएंगे ना तो उसका जायका बढ़ जाएगा। आप जहाँ पर दो पूड़ियाँ खाते होंगे वहाँ चार खा जाएंगे, और जहाँ पर आप दाल नहीं खाते होंगे भिंडी के साथ दाल भी बहुत अमेजिंग तरीके से खाएंगे। तो देखिए बीच बीच में इस तरह से हम स्टर करते जाएंगे और दो मिनट में भिंडी हमारी बन करके तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए भिंडी बनकर तैयार है और आप पेटल्स देख सकते हैं, बिल्कुल पेटल्स वैसे जैसे हमें चाहिए थे वैसे के वैसे हैं। तो चलिए अब इसमें हम क्या मसाला ऐड करने वाले हैं ये भी देख लेते हैं। तो अब हम इसमें पहले तो हम इसे फ्राई करेंगे, चला लेंगे इस तरह से अच्छे से। आप देख सकते हैं हर एक भिंडी पर मसाला अच्छे से कोट है, आप देखिए। तो भिंडी को तोड़ कर देख लेंगे, अच्छे से भिंडी हमारी कुक हो चुकी है, ठीक है। अमचूर पाउडर पहले ही डाला था तो अच्छे से कुक हो चुकी है। अब देखिए इसको क्या करना है, इसमें कौन सा मसाला ऐसा डालेंगे जिससे कि टमाटर का टेस्ट आ जाए। टमाटर में होता है हल्का सा खट्टा और मीठा टेस्ट, तो मीठे के लिए हमने प्याज डाला है क्योंकि प्याज में अपना एक मीठापन होता है जो कि हमें अच्छा फ्लेवर देता है, ठीक है। और अब हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे थोड़ा सा चाट मसाला। देखिए चाट मसाला में खट्टा भी होता है, तीखा भी होता है और टेस्टी भी होता है। बच्चों को चाट मसाला बहुत पसंद होता है। आप इसमें कस्तूरी मेथी ले लेंगे थोड़ी सी और इस तरह से कस करके डाल देंगे। इससे क्या होगा ना कि जो कस्तूरी मेथी की फ्लेवर है वो इतना अमेजिंग आता है, सच में पूछिए नहीं। हमारे यहाँ बच्चों ने जो भिंडियाँ खाते नहीं थे वो उन लोगों ने भी सारा खाया है भिंडियाँ। तो देखिए इस तरह से ढक देंगे जिससे कस्तूरी मेथी का फ्लेवर आ जाए हमारी भिंडी में, और फिर हम इसे सर्व करेंगे। देखिए एक बात और, अगर हमारी ये रेसिपी आप लोगों को अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ आप लाइक और सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट भी करिएगा। कमेंट करते हैं ना तो हमको बहुत अच्छा लगता है, तो प्लीज़ कमेंट करिएगा।
और ये देखिए सब्जी बनकर तैयार है हमारी यम्मी टेस्टी। आप सोच सकते हैं कि इतना ज़्यादा काम होने के बावजूद हम आप लोगों के लिए इतना सारा मेहनत करते हैं, तो प्लीज़ थोड़ा सा आप मेहनत दिखा दीजिए, थोड़ा सा टाइप कर दीजिए, सिर्फ लाइक का बटन दबा दीजिए बस, और कुछ नहीं चाहिए हमें। इतने में ही हमारा काफ़ी अच्छा सा मोटिवेशन हो जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट।